हेलो एवरीवन, तो लेक्चर नंबर टू में कार्बोक्सिलिक एसिड में आज अपन मेनली केमिकल रिएक्शंस को पढ़ने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने पहले आपको होमवर्क दिया था। मैं सबसे पहले इन तीनों क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेता हूँ। देखो, फिनाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की रिएक्शन CO2 के साथ करवाई in presence of acetic acid, in presence of ether, solvent था। क्या आप देख पाए हैं ये सी एच, ये यहाँ पर एम जी बी आर। आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं, सी ओ टू के साथ रिएक्शन करवानी है। यहाँ M G B R C O two के साथ रिएक्शन होगी, यहाँ कार्बन पे प्लस चार्ज आएगा, इस पे पार्शियल माइनस, ये इस पे करेगा अटैक, फिर H plus डाल दोगे, यानी फिर बेंजीन रिंग के साथ ये सी ओ ओ, ओ पर माइनस आया होगा और H, बेंजोइक एसिड बन गया, बेंजोइक एसिड बन गया। कौन बेंजोइक एसिड नहीं दे सकता, साफ साफ बताया था, जिसके पास एक भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, एक भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो वो टेस्ट नहीं देगा, वो ऑक्सीडाइज नहीं होता। आंसर यहाँ देखो, ये अच्छा सवाल है, ये वाला अच्छा सवाल है। अब मैं थर्ड वाला बताने जा रहा हूँ, जी थ्री, सुन लो भैया सारे। जी थ्री का एक्सप्लेनेशन देखो, C two H five B R alcoholic K O H के साथ रिएक्शन हुई, अल्कोहलिक के ओ एच के साथ रिएक्शन हुई तो क्या बन गया, एल्कीन। एल्कीन में bromine in presence of C C L four डाला तो ब्रोमीन ब्रोमीन ऐड हो गए। अब आप के सी एन डाल रहे हैं, क्या डाल रहे हैं, के सी एन, वो भी एक्सेस में, यानी दोनों बी आर को हटाकर सी एन सी एन आ जाएगा। और आपको बहुत बार मैं बता चुका हूँ, साइनाइड का एसिडिक हाइड्रोलिसिस आपको एसिड देता है। क्या आपको एसिड देगा? क्या आपको ये एसिड मिला है? क्या आप इसका नाम नहीं बता सकते? क्या आप इतने बुरे हो गए हैं कि आप इसका नाम ना बना पाए? क्या आप इसका नाम ना बता पाए? अरे देखो मेरे भाई, two R I O M S zero one two succinic acid, A answer, A D A, A D A answer थे इन तीनों क्वेश्चंस के जो आप नहीं बता पाए, कुछ कुछ लोगों ने सही बताया। फिलहाल कोई नहीं, आज अपन नई रिएक्शंस की बात करने जा रहे हैं, केमिकल रिएक्शंस कार्बोक्सिलिक एसिड की। कौन कौन सी? Reaction with metals and alkali. क्या क्या रिएक्शन करते हैं? बहुत आसान है, बहुत आसान। देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड के पास एक एसिडिक एच है, हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ, यानी ऑक्सीजन, फ्लोरीन, इनके साथ अटैच्ड है, एसिडिक हाइड्रोजन बोलते हैं। सोडियम, सोडियम क्या करेगा? सॉल्ट बना लेगा। कैसे? सोडियम का काम ही है इलेक्ट्रॉन को लॉस करना, यानी यहाँ माइनस यहाँ प्लस, H plus एक इलेक्ट्रॉन को लेकर हाफ एच टू निकाल लेता है गैस की फॉर्म में, और यहाँ बन जाता है आर सी ओ माइनस, और उसके साथ अटैच हो गया एन ए प्लस, यानी सॉल्ट बनाया और एच टू गैस लिबरेट कर ली, सॉल्ट बनाया और एच टू गैस लिबरेट कर ली।
यहाँ पर भी sir O H minus, O H minus इस H को चुरा ले जाएगा और क्या बना लेगा सर, वाटर की फॉर्मेशन कर लेगा और यहाँ बन जाएगा सॉल्ट। और ये सॉल्ट, ये H भी, ये H भी इस H को चुरा ले जाएगा बातों ही बातों में, और यहाँ पर सॉल्ट बना, CO2 gas liberate plus H2 gas. क्या या, या आप ऐसा कर लो, H2CO3 बना लो, H2CO3 बना लो, H2CO3 बनाओ, देखो ना, अरे देखो डरते क्या है हो, Na plus plus HCO3 minus में टूट जाएगा और HCO minus HCO3 minus H plus को लेकर जाएगा, H2CO3 बनाएगा, कार्बोनिक एसिड तुरंत डिकम्पोज कर जाएगा वाटर प्लस CO2 में, यानी CO2 gas निकलती है और वाटर निकलता है। क्या आप यहाँ तक की बातें सीख पाए हैं? क्या आप यहाँ तक की बातें सीख पाए हैं? एक छोटा सा एग्जाम्पल, टंग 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 यहीं लिख लेते हैं। कलर कौन सा ले मेरे भाई, मेरे भाई कलर लेते हैं येलो। सवाल की खूबसूरती को देखना, सवाल की खूबसूरती को देखना मेरे भाई। सर खूबसूरत तो वो भी थे, फिर तुम बकवास करते हो, फिर तुम बकवास करते हो बे। SO3H लगा दिया, SO3H लगा दिया, और क्या क्या लगाए यहाँ पर, OH लगा देते हैं। मैंने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर बहुत प्यारा सवाल है, सोडियम डाला है एक्सेस के अंदर, कितने मोल, कितने मोल हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी ये मुझे सोचकर अभी बताओ, अभी तुरंत। नंबर ऑफ, मींस में ऐसे ही सवाल आते हैं, number of mole of H2 gas evolved. समय ले लो 10 सेकंड, वीडियो को कर लो पोज, मुझे आंसर चाहिए अभी तुरंत। सर अच्छा, I hope सबने वीडियो को पोज करते हुए आंसर सोच लिया होगा। जब आपने एक मोल सोडियम डाला, ये 2 से 2 हटाओ ना, तुम्हें क्या मतलब 2 है, सोडियम डाला तो आपने एक एसिडिक एच को रिप्लेस करने पर हाफ हाइड्रोजन लिबरेट हो रही थी। हमारे पास, हमारे पास कितने मोल एसिडिक एच है, कि, कितने हैं, एक है, दो है, तीन है। अरे ऑक्सीजन के साथ अटैच्ड हाइड्रोजन एसिडिक एच होता है ना, बताए तो थे सर जी तीन है, तो सर जी three by two moles of hydrogen gas liberate होगी। याद रखना मेरे दोस्त, बहुत लोग जल्दबाजी में तीन कर देते हैं, गलत बात। अरे भैया एक एच है तो एच टू गैस लिबरेट हो रही है ना, एक एच है तो half H two gas liberate हो रही है, तो तीन एच है तो three by two H two liberate होगी मेरे भाई। क्लियर? चलो ये देखो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन, आपका प्यारा जाना माना फेवरेट वाला ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कैसे ब्रेक होगा sir? Partial minus partial plus. हमारी नजरों ने ढूंढ लिया एसिडिक एच को।
क्या आपकी नजरें ढूंढ पाई हैं इस एसिडिक एच को? एसिडिक एच को सर इस कार्बन पे माइनस है, ई हमारा acidic H C R C H two H plus side product बन जाएगा एम जी बी आर और इसी पे अटैच हो जाएगा ये सी ओ आर डैश। हमें इसे साइड प्रोडक्ट से तो कोई काम है ही नहीं, हमें तो काम है हमारे मेन प्रोडक्ट से। क्या अब आपसे सवाल पूछें? क्या अब हम भर भर के आपसे सवाल पूछें? सर पूछ लो, डरने की कोई बात ही नहीं। अरे हमको बोल रहे हो तुम ऐसा? हम्म, हमको बोल रहे हो? आओ, आज सोमवार है, भोलेनाथ का वार है, स्वास्तिक हम पहले बनाएंगे, फिर आपसे हम सवाल पूछेंगे, और इस उम्मीद में, इस उम्मीद में कि आप आंसर्स करने से डर नहीं पाएंगे, ना ही बच पाएंगे। देखना मजेदार है। फेवरेट गैस का नाम बताओ, तुम अपनी फेवरेट गैस का नाम बताओ, कौन सी रखें? हम्म, सर यहाँ पर आप लगा दो, अब और कौन सा ग्रुप लगाओगे? एन एच टू लगा देता हूँ, चलेगा। हमने यहाँ पर, हमने यहाँ पर C H three M G B R डाला, किसमें? एक्सेस में। सोच समझ कर बताना, जल्दबाजी मत करना। Number of, number of mole of methane gas formed, कितने मोल मीथेन गैस फॉर्म होगी? अच्छा, कुछ बच्चों को नहीं पता तो एक बार दिमाग में रखना, fluorine, oxygen, nitrogen, sulphur, SP carbon, इन सबसे जब हाइड्रोजन अटैच्ड होता है, एच अटैच होता है, तो एसिडिक एच होता है। कैसा हाइड्रोजन होता है वो? एसिडिक हाइड्रोजन होता है। फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, एसपी वाले कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को एसिडिक एच बोला जाता है। सर हमने बातों ही बातों में आंसर ढूंढ भी लिया, आंसर ढूंढ भी लिया। ये सारे आंसर आपको करेक्ट मन में सोच लेने हैं, नोट्स में एक एक चीज लिखनी है मेरे भाई। क्या है यहाँ पर? Sir C H three minus, partial minus को तलाश रहेगी किसकी? सर जिन्हें है हमें है जिनकी। अरे तुम अपनी बातें मत करा करो, तुम अपनी बातें मत क्या करो। सर एसिडिक एच एक है, दो है, ई भी तो एक एसिडिक एच है, तीन और एक चार। सर चार चार एसिडिक एच है, कितने मोल लिबरेट होगा भाई? सर कितने मोल लिबरेट होगा? चार मोल लिबरेट होगा। अब पता है कुछ कुछ बच्चों के मन में आ रहा होगा सर यहाँ तो दो एसिडिक एच हैं, कैसे करोगे आप? अरे मेरे भाई एक एच जाएगा ना तो एन एच पे माइनस आ जाएगा, एन एच पे माइनस आ जाएगा, एक एच प्लस की फॉर्म में जाएगा। अब ये और माइनस आ चुका है, ये और एच नहीं देगा, एक ही एसिडिक एच है। एन एच टू जरूर लिखा हुआ है बट दो एसिडिक एच नहीं है, प्लीज। अक्सर लोगों के मन में दिक्कत आती है, गलती आ जात, हो जाती है, एक ही एसिडिक एच है। कितने मोल मीथेन गैस लिबरेट होगी? चार। क्या आप समझ गए हैं ये कहानी? क्या आप यहाँ पर समझ गए हैं? ये एल्केन बना है आर सी एच थ्री, यानी आप कार्बोक्सिलिक एसिड के अंदर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट डालते हैं तो आपको एल्केन मिलता है। क्या मिलता है? एल्केन।
कहानी को आगे बढ़ाएं, आओ आसान देखो, बताओ कौन सी ऐसी रिएक्शन है जो आपको बहुत टफ लग रही है अभी तक? मुझे तो नहीं लगता, बस चीजों को लंबे समय तक दिमाग में रख लो, आनंद ही आनंद है, आनंद ही आनंद है। यार मुझे दो लाइनें याद आ रही हैं, एकदम से याद आई थी, माइंड में क्लिक की थी, भूल गया मैं। Let me think, let me think वो थी यार, चलो याद आएंगी तो सुनाऊंगा, बट आज के ही लेक्चर में टेंशन ना करना। आइए अब कुछ बात करते हैं एसिड डेरिवेटिव्स की। एसिड डेरिवेटिव मैंने आपको चार बताई थी, क्या आपको नाम याद है? हाँ सर, एसिड क्लोराइड यानी acid halide, anhydride, amide, ester. बहुत ही बढ़िया। आइए एसिड क्लोराइड को बनाने के कुछ खूबसूरत मेथड। सर बनाने में हम उस, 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 उस्ताद हैं। अरे तुम, तुम रहने दो, तुम एसिड क्लोराइड बनाओ भाई। एसिड के अंदर क्या आपकी निगाहें ये देख पाई हैं? सर इतना तो हमें पता लग गया एसिड क्लोराइड बनाना है, यानी R C double bond O C L, R C double bond O C L, R C double bond O C L बनाना है, यानी इस ओ एच को हटाना है। बिल्कुल, ओ एच कहाँ कहाँ से हट सकता है, ये क्या क्या रिएजेंट आप डाल सकते हैं। P C L five in presence of pyridine डाल दो, P C L three in presence of pyridine डाल दो, या S O C L two डाल दो, सब बना देते हैं ये एसिड हैलाइड। साइड प्रोडक्ट भी लिख लो, साइड प्रोडक्ट भी लिख लो, वैसे इतना काम नहीं आएगा। P O C L three plus H C L, यहाँ आ जाता है एच थ्री पी ओ थ्री, यहाँ आ जाता है S O two plus H C L, S O two plus H C L. क्या आपकी निगाहें ये देख पाई हैं? क्या आपकी निगाहें देख पाई हैं? तीनों में हमने बातों ही बातों में एसिड क्लोराइड को बना लिया। याद रखना ये सारी चीजें में आगे कन्वर्जन में काम आएंगी दोस्त। एसिड यानी कार्बोक्सिलिक एसिड में जब आप P C L three, P C L five या एस ओ सी एल टू डालते हैं तो एसिड हैलाइड ही बनता है। कुछ प्रैक्टिस हो जाए, जैसे कैडबरी का ऐड आता है ना, कुछ मीठा हो जाए। अब देखो यार ये ऊपर वाला क्वेश्चन मुझे करने में शर्म आ रही है, मतलब अच्छा नहीं लग रहा, क्या करूं मैं, इसके अंदर कुछ है ही नहीं, करने लायक है ही नहीं। सर ओ एच को हटाना है, एस ओ सी एल टू आपने डाला है, सी एल को लगाना है, बातों ही बातों में बेंजोइल क्लोराइड बनाना है। नाम याद रखना, नाम है बेंजोइल क्लोराइड। साइड प्रोडक्ट आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं S O two plus H C L. यहाँ देखो सर ये N O two, N O two कुछ करेंगे? अरे भैया कुछ नहीं करेंगे, ये एज इट इज शांति से पड़े रहेंगे। तुम्हें तो जो सिखाया है बस वो काम करो ना, है एसिड हैलाइड बनाओ ना, बन गया प्रोडक्ट, बन गया बातों ही बातों में प्रोडक्ट। क्या आप देख पाए हैं? क्या आप देख पाए हैं कितनी आसान ये रिएक्शंस हैं? एकदम बच्चों वाली, बहुत आसान। हाँ सर मजा आ रहा है। थोड़ा सा आगे चलते हैं। Fischer Esterification Reaction, ये काफी इंपॉर्टेंट है।
काफ़ी इंपॉर्टेंट, इवन काफ़ी मतलब काफ़ी बोल रहा हूँ तो मतलब काफ़ी है ही। हाँ सर, सर्दी का टाइम है, काफ़ी पीने का मन कर रहा है। अरे तुम काहे फर्जी बात करते हो बे, हम कह रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है ये Fischer esterification reaction. Class nine tenth में आपकी मैडम ने पढ़ाई होंगी, हमें याद जैसे आ रहा है, पहले भी इसके बारे में बात हो चुकी है। आपकी मैडम ने बताया होगा कि अल्कोहल और एसिड से एस्टर बनाते हैं, फ्रूटी लाइक स्मेल रहता है। हाँ सर बताया है। अच्छा जी, चलो तो वही करने जा रही हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड जब भी रिएक्ट करता है अल्कोहल के साथ तो एस्टर बनता है through condensation reaction known as esterification reaction. Fischer नाम के साइंटिस्ट ने इसे खोजा तो नाम लिख दिया Fischer Esterification Reaction. मजे की बात देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड में जब आप अल्कोहल डालते हैं तो आपको बन जाता है ester R C O O R dash. ये है एसिड एंड ये है अल्कोहल। एसिड और अल्कोहल की रिएक्शन से क्या बन रहा है? एस्टर। क्या आपको पता है इसकी स्मेल कैसी होती है? Fruity like smell. Esters are fruity like smell. Rasna वगैरह इन सब में एस्टर रहते हैं, रसना वगैरह आते हैं ना, टैंग, रसना, रूहअफ़ज़ा, इन सब में एस्टर मिलते हैं आपको। सर ये तो बहुत आसान है, एसिड और अल्कोहल। अरे भैया मजे की बात, मजे की बात पता है क्या है यहाँ पर? यदि मैं इस ऑक्सीजन को ऐसे मार्क कर दूं तो आपको ये बताना है कि ई ऑक्सीजन जिस पे स्टार लगाए हैं हम, ई एसिड से आ रहा है या अल्कोहल से आ रहा है। यही तो है खूबसूरती सवाल की कि ये स्टार वाला ऑक्सीजन एसिड में प्रेजेंट है या अल्कोहल में। आज एक बढ़िया शानदार जुगाड़ सीख कर जाएंगे। वाटर का करना है ना सिंपली रिमूवल, तो आपने वाटर का किया है ना, और वाटर का रिमूवल कैसे करोगे बे? आई से। अल्कोहल से एच ले लो, एसिड से OH ले लो। अच्छा तो ये ऑक्सीजन हमारी काम की चीज में बहुत ही फेवरेट चीज है हमारी अल्कोहल। अरे तुम बिगड़ रहे हो हैं, अल्कोहल से आएगा ये ऑक्सीजन, किससे आएगा? अल्कोहल से। हाँ सर इतनी काम की चीज है, ऑक्सीजन तो जरूरी होती है। हाँ, देख लो दे दी, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। क्या अब मैं आपसे, क्या अब मैं आपसे छोटे छोटे सवाल पूछूं तो आप उनके बड़े बड़े आंसर कर दोगे? क्या आप उनके बड़े बड़े आंसर कर दोगे? कर देंगे सर, आप सवाल तो पूछें। चलो पूछते हैं। सी एच थ्री ओ एच और मैं इसको एटीन बना देता हूं और डालता हूं, क्या आप प्रोडक्ट बना पाएंगे? सर बना पाएंगे, हमने प्रोडक्ट बना दिया एस्टर। अच्छा तो ये एटीन कहाँ जाएगा सर? ये वाटर में जाएगा। हाँ यही मैं पूछना चाह रहा था। याद रखना ये OH और H जाता है, यदि यहाँ पर यदि ये स्टार मार्क है तो ये स्टार मार्क ऑक्सीजन है। क्या आप इतनी बात सीख पाए हैं एस्टर में?
आइए दोस्त थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। याद रखना, दोबारा बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट है, एसिड और अल्कोहल मिलकर, एसिड और अल्कोहल मिलकर क्या देते हैं, एस्टर देते हैं। क्या आपको एक चीज़ याद है, हमने उल्टी रिएक्शंस भी पढ़ रखी हैं क्या? अरे एस्टर का हाइड्रोलिसिस भूल गए क्या? हम्म, एस्टर का हाइड्रोलिसिस भूल गए क्या? पानी डाला था, पानी, और मैंने क्या कहा था, ये वाला बॉन्ड ब्रेक कर दो, इसको OH दे दो, इसको H दे दो, ऐसी वाली चीज़ याद आ रही है? तो आप देखो ना, सी डबल बॉन्ड ओ आपको आपने OH दिया, यानी इससे OH लिया होगा तभी तो OH दिया। अच्छा, तो ये वाला ऑक्सीजन यहाँ आएगा। क्या अब आप खूबसूरत वाली बात सीख पाए हैं? प्लस आर डैश ओ एच, यानी ये वाला ऑक्सीजन, दूसरा कलर करके दिखाता हूँ आपको, ये वाला ऑक्सीजन तो पक्का पक्का अल्कोहल से ही आया है। देखो अब तो फील आ गया, अब तो फील आ गया। इस रिएक्शंस को बोल देते हैं हाइड्रोलिसिस रिएक्शन, पानी के साथ रिएक्शन है हाइड्रोलिसिस रिएक्शन। अब Fischer Esterification के ना थोड़ी सी मैकेनिज्म भी है, इसी मैकेनिज्म भी सीख लो। Mechanism of esterification of carboxylic acid आसान है, कोई भी बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। सबसे पहली स्टेप में, सबसे पहली स्टेप में कार्बोक्सिलिक एसिड पे H plus आता है और ये ऑक्सीजन का लोन पेयर इस H plus पर करता है अटैक और प्रोटोनेट हो जाता है। क्यों करता है? कार्बोनिल वाले चैप्टर में पढ़ाया था, इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ाने के लिए। नेक्स्ट स्टेप में एसिड पे ऑक्सीजन, अल्कोहल का ऑक्सीजन का लोन पेयर करता है अटैक, ये बॉन्ड यहाँ से माइग्रेट। अब इस वाले कार्बन पे, ये देखो इस वाले कार्बन पे, और ये बीच वाला कार्बन है ही, इस पे एक OH पहले से था, एक ये OH ये वाला, और क्या अटैच हो गया, अल्कोहल अटैच हो गया। अब क्या होगा, ये H plus यहाँ से चला जाएगा और प्रोटॉन का हो जाता है ट्रांसफर। ये H plus यहाँ से जाता है तो बगल वाला अल्कोहल यानी OH प्रोटोनेट हो जाता है। क्यों प्रोटोनेट हो जाता है? क्योंकि लिविंग ग्रुप बनने के लिए तैयार है। ये water as a leaving group निकल जाता है, तो इस कारण पे प्लस आएगा, ऑक्सीजन का लोन पेयर इलेक्ट्रॉन पेयर देगा और एस्टर की फॉर्मेशन कर लेगा। दोबारा से समझें एक बार इस चीज़ को, क्योंकि आसान है, बस देखने में लगता है तीन चार स्टेप्स है ना, इसलिए देखने में लगता है अजीब सा, बट आसान है। सबसे पहले ऑक्सीजन के लोन पेयर ने H plus पर किया अटैक, प्रोटोनेट हो गया। फिर अल्कोहल ने किया अटैक, H plus का transfer, water as a leaving group निकला, बैक बॉन्डिंग, एस्टर बन गया, बैक बॉन्डिंग फिर एस्टर बन गया। ये थी इसकी छोटी सी मैकेनिज्म। हम कहानी को थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं। जैसा अभी आपने सीखा था फॉर्मेशन ऑफ एसिड हैलाइड, इसी तरह अब बात करने जा रहे हैं फॉर्मेशन ऑफ अमाइड। अमाइड बनाने की रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत मजेदार। कार्बोक्सिलिक एसिड में जैसे ही आप अमोनिया डालते हैं, कलर कर लेते हैं चेंज, कार्बोक्सिलिक एसिड में जैसे ही आप अमोनिया डालते हैं तो सबसे पहले अमोनियम सॉल्ट बन जाता है, O minus N H four plus.
और फिर आपको स्ट्रॉन्ग हीटिंग करनी पड़ती है, करीबन डेढ़ सौ से 200 डिग्री सेल्सियस फर्दर हीट करना पड़ता है और यहाँ पर आपको फिर अमाइड की फॉर्मेशन हो जाती है। किसकी फॉर्मेशन हो जाती है अपनों को? अमाइड की, यानी R C double bond O N H two amide बन जाता है। क्या सर हम इनडायरेक्टली ये भी याद रख लें कि कार्बोक्सिलिक एसिड में अमोनिया डालने पर अमाइड बनता है? डायरेक्ट आप ये याद कर लो, कोई दिक्कत नहीं है मेरे दोस्त कि कार्बोक्सिलिक एसिड में, कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या डाला आपने? सर हमने अमोनिया डाला। अच्छा देखना मैं अमोनिया को ऐसे लिख दूं क्या, एच एन एच टू यानी एन एच थ्री तो लिख रहा हूँ। सर हम समझ गए क्या करने वाले हैं, हीट करने पर किसका रिमूवल करोगे, हीट करने पर किसका रिमूवल करोगे? वाटर का। क्या आप वाटर का रिमूवल देख पाए हैं? क्या आप वाटर का रिमूवल देख पाए हैं और प्रोडक्ट बना पाए हैं? अमाइड बन गया। बातों ही बातों में, बातों ही बातों में अमाइड बन चुका है। एक छोटा सा सवाल करवाना चाह रहा हूँ, बहुत आसान सवाल है। बेंजोइक एसिड में अमोनिया डाला, अमोनियम बेंजोइट ये सॉल्ट बना, फिर हीट कर दिया, वाटर का करा रिमूवल और बेंजामाइड बन गया। बनने वाले, बनने वाले कंपाउंड का नाम याद रखना, क्या नाम है? बेंजामाइड। एक सवाल मैं आपको करवाता हूँ, ncert से ही मैंने लिया है ये डायग्राम। आप इस सवाल को करेंगे। मान लो एसिड है ये, क्या है? थैलिक एसिड। नाम तो याद होगा यार, पहले ही लेक्चर में पढ़ाए थे, थैलिक एसिड। थैलिक एसिड से हमें थैलीमाइड और थैलामाइड पे पहुंचना है। देखो क्या क्या करोगे आप, कमाल। सर अमोनिया डाला है, हम सबसे पहले सॉल्ट बना देंगे, O minus N H four plus, O minus N H four plus, minus plus minus plus. अब क्या कर रही हो सर? अब हम सीख गए हैं क्या, अब हीट कर दें क्या? हीट कर दें, हाँ कर दो कर दो। हीट करने पर वाटर का होगा रिमूवल, बन जाएगा अमाइड। बनने वाले, बनने वाले कंपाउंड का नाम है थैलामाइड। थैलामाइड नाम है अमाइंस चैप्टर में गैब्रियल थैलामाइड प्रिपरेशन पढ़ाऊंगा, वहां काम आएगा ये थैलामाइड। अब देखना थैलामाइड में वापस हीट करने पर कमाल क्या होता है, अब देखना क्या कमाल होता है। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, देखो C double bond O, C double bond O और ये बन गया एन एच, ये बन गया एन एच। सर यानी आपने कहीं अमोनिया का तो रिमूवल नहीं कर दिया है? हाँ हाँ हाँ, मैंने अमोनिया का कर दिया है रिमूवल। जैसे हीट करने पर वाटर रिमूवल होता है ना, इसी तरह अमोनिया का कर दिया रिमूवल, दो हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन यहाँ से लेकर अमोनिया रिमूवल। बनने वाले कंपाउंड का नाम है थैलीमाइड।
अमाइड और इमाइड दोनों अलग अलग फंक्शनल ग्रुप हैं, प्लीज रिमेंबर। थैलिक एसिड से थैली, थैली इमाइड पूछ रहा है या थैला अमाइड पूछ रहा है, कन्वर्जन में काम आएगा। अब मान लो उसने सवाल वाले ने डायरेक्ट लिख दिया कि थैलिक एसिड से आप थैलीमाइड बनाओ, आप तो फैल जाओगे, सर हमें तो पता ही नहीं क्या होता है। इसलिए नाम भी ऐसे खतरनाक कंपाउंड्स के बेहद जरूरी हैं दोस्त, ताकि आप इन सवालों को कभी गलत ना करें। क्या इतना बात अपनों को क्लियर हो गया? कहानी को थोड़ा सा आगे लेकर चलते हैं। सर एसिड हैलाइड बनाया, एसिड अमाइड बनाया, अब बात करते हैं एनहाइड्राइड की। दो मोल एसिड लेता हूं, दो मोल एसिड लेता हूं, चलो ठीक है, हमने ले लिया दो मोल एसिड। क्या आपकी नजरें देख पाई हैं? सर हम समझ गए क्या करने वाले हो, बताओ। हीट मेंशन है, पी टू ओ फाइव एक डीहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, डिहाइड्रेट करना यानी वाटर का रिमूवल करना। अरे सर डरते क्यों हो, कर दो वाटर का रिमूवल। वाटर का हो गया रिमूवल, क्या बनने वाला कंपाउंड दिख गया क्या? R C double bond O, O C double bond O, और सर जी एनहाइड्राइड बना दिया, हमने बना दिया एनहाइड्राइड। यानी जब भी अपन एसिड के अंदर डिहाइड्रेटिंग एजेंट डालेंगे तो आपको क्या बनाना है, आपको एनहाइड्राइड बनाना है वाटर का रिमूवल करके। दो मोल एसिड से, दो मोल एसिड से पानी का कर दीजिए रिमूवल, आपको मिल जाएगा एनहाइड्राइड। क्या ये वाली बात क्लियर हो गई है? देखो मैं आप, एक बार आपको शॉर्ट में फिर से रिवाइज करवा देता हूँ जो जो पढ़ा है अभी तक, वरना कंफ्यूज ना हो जाओ आप। सबसे पहले एसिड हैलाइड कैसे कैसे बनाया, P C L five, P C L three और एस ओ सी एल टू डालकर। उसके बाद, उसके बाद एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन की बात की, यानी अल्कोहल और एसिड में डालकर एस्टर बनाया। उसके बाद अमाइड बनाया अमोनिया डालकर, और फिर पी टू ओ फाइव डालकर एनहाइड्राइड बना डाला। क्लियर? आइए थोड़ा सा आगे चलते हैं। रिंग सब्सटीट्यूशन, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पार्ट है। एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं ना, undergo electrophilic substitution reaction in which carboxyl group act as deactivating and meta directing. ये जो सी ओ एच ग्रुप है ना, ये कैसा है? मेटा डायरेक्टिंग, यानी आने वाले, यानी आने वाले इलेक्ट्रोफाइल को अपनी मेटा पोजीशन पर लेगा। किस पर लेगा? मेटा पोजीशन पर। कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री और एच टू एस ओ फोर को फिनोल वाले, अल्कोहल वाले चैप्टर में पढ़ाया था, नाइट्रेटिंग मिक्सचर होता है ये। क्या है? नाइट्रेटिंग मिक्सचर। यहां से जो इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होता है वो एन ओ टू होता है। कौन सी पोजीशन पर लगाओगे? मेटा पोजीशन पर। B R two in presence of F E B R three, कैसा इलेक्ट्रोफाइल जनरेट होगा? बी आर प्लस ब्रोमीनियम आयन। कौन सी पोजीशन पर लगाओगे? मेटा पोजीशन पर, क्योंकि बेंजीन रिंग के ऊपर अटैच्ड कार्बोक्सिल ग्रुप क्या है? मेटा डायरेक्टिंग, आने वाले इलेक्ट्रोफाइल को मेटा डायरेक्टिंग बनाएगा, मेटा, मेटा पोजीशन पर अटैच करवा लेगा।
इन सब की डिटेल बातें अल्कोहल वाले चैप्टर में पहले ही कर चुका हूँ। किसके अंदर? अरे फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन के अंदर, अरे फ्रिडल क्राफ्ट रिएक्शन के अंदर। क्लियर? और नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट आज की क्लास की अगली महा naming reaction, soda lime decarboxylation reaction, oakwood, oakwood degradation भी नाम से जाना जाता है। हालांकि ये नाम बहुत ही अनकॉमन है, बहुत सारे लोग नहीं बताते हैं। Soda lime decarboxylation सब जानते हैं, आसान है। करना क्या है, when sodium salt of, when sodium salt of carboxylic acid is treated with, is treated with soda lime. Soda lime क्या है सर? हमें पता है क्या, NaOH plus calcium oxide, sodium hydroxide और कैल्शियम ऑक्साइड के मिक्सचर को सोडा लाइम बोला जाता है। Sodium salt of carboxylic acid is treated with sodium soda lime, we get, we get alkane, या इवन हाइड्रोकार्बन लिख लेते हैं, ज़्यादा सही रहेगा। We get hydrocarbon as a product. हम hydrocarbon as a product obtain करते हैं बाय डीकार्बोक्सिलेशन, बाय डीकार्बोक्सिलेशन। ये डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब है रिमूवल ऑफ CO2, समझना। R C O N A, sodium salt of carboxylic acid को ट्रीट करवाया है। किसके साथ ट्रीट करवाया? सोडियम हाइड्रोक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड, हीट कर दिया और बनने वाला, और बनने वाला कंपाउंड है एल्केन और N A two C O three बाहर। क्या आप यहाँ पर एक चीज़ देख पाए हैं? क्या आपकी नज़रें इस चीज़ को देख पाई हैं? क्या सर? अरे देखो तो सरी, अरे देखो तो सरी, टैंग टैंग टैंग, क्या रिमूवल किया आपने? N A two C O three और बना दिया, और बना दिया एल्केन, आर एच एल्केन बना दिया। मान लो इस एल्केन की बात कर लेते हैं, आर एल्काइल है तो क्या आप बनाना सीख गए हैं? सर बनाने में उस-, उस्ताद हैं हम। अरे हम प्रोडक्ट बनाने की बात कर रहे हैं, तुम फर्जी फर्जी फैल जाते हो बे। ध्यान से समझना। मान लो मैंने कभी इसको ऐसे भी दे दिया, कार्बोक्सिलिक एसिड और NaOH in presence of CO, in presence of calcium oxide, तो आप CO2 का रिमूवल कर दो। लिखा है ना decarboxylation, that is removal of CO2। क्या बनाएंगे आप? एल्केन बनाएंगे। क्या बनाएंगे? एल्केन बनाएंगे। क्या इतना बात क्लियर है? क्या इतना बात क्लियर है? आप अच्छा एक चीज़ और सीखना, अच्छा पहले तो मैकेनिज्म बताऊंगा मैं, इधर आ जाओ, मैकेनिज्म सीखो पहले तो मैकेनिज्म, उसके बाद करेंगे बाद की बातें।
आर सी ओ, मैं इसको ऐसे दिखाता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा फील आ जाए, फील भी तो जरूरी है। R C double bond O, O पर minus N A plus. In the very first step O का माइनस इधर बॉन्ड शिफ्ट करता है और आर को निकाल फेंकता है। आर आर माइनस की फॉर्म में जा रहा है तो एन ए प्लस के साथ अटैच हो गया। किस चीज़ की रिमूवल हो गई सर? ये देखो यहाँ डबल बॉन्ड बना, एक डबल बॉन्ड ओ पहले था, O double bond C double bond O, sir C O two remove हो गया, सर सी ओ टू रिमूव हो गया। ठीक है, क्या आप देख पा रहे हैं? पहली ही स्टेप रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, स्लो स्टेप है, कार्बनायन बन गया। यानी बहुत इंपॉर्टेंट बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात एडवांस के लिए, Soda lime decarboxylation में कार्बनायन रिएक्शन इंटरमीडिएट है। बहुत ही कम ऑर्गेनिक में ऐसी रिएक्शंस हैं जहां कार्बनायन आपको रिएक्शन इंटरमीडिएट मिलता है। One of the reaction is soda lime decarboxylation. वरना जनरली आप क्या देखते हैं, कार्बोकैटायन देखते हैं, फ्री रेडिकल देखते हैं, यहां बन रहा है कार्बनायन। ठीक है सर, अब ये सी ओ टू एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करके N A two C O three बनाता है, दो मोल बैलेंस कर लेते हैं, प्लस वाटर बाहर, प्लस वाटर बाहर, और जो बचा हुआ कैल्शियम ऑक्साइड है, वो बचा हुआ जो कैल्शियम ऑक्साइड है वो क्या कर लेगा, सी ओ टू के साथ रिएक्शन कर कर कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है, कैल्शियम कार्बोनेट। सर ये वाटर करता क्या है? अरे ये वाटर, अरे ये वाटर कार्बनायन के साथ रिएक्शन करके कार्बन पे माइनस चार्ज है, वाटर से एच प्लस ले लेगा और एल्केन बना लेगा। क्या आप मैकेनिज्म सीख पाए हैं? सबसे पहले कार्बनायन बना, सी ओ टू की एन ओ एच के साथ रिएक्शन हुई, वाटर बना, वाटर बनने के बाद, वाटर बनने के बाद कार्बनायन के साथ कर लिया रिएक्शन और बन गया एल्केन, और बन गया एल्केन। क्लियर है? छोटा सा एक सवाल अब आपसे मैं पूछना चाहूंगा, पूछ सकता हूं मेरे दोस्त, इन पांचों कंपाउंड में, इन पांचों कंपाउंड में रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन बता दो, यानी सी ओ टू निकलने की रेट सबसे ज्यादा किसमें होगी? One two three four five. Video को पॉज करें, खुद के दिमाग से सोचें और आंसर बताएं। इतने मैं लिखता हूं, इतने आप सोच लो, इतने मैं लिख रहा हूं। Rate of decarboxylation is directly proportional to, order सोच लिया होगा भैया, ऑर्डर सोच लिया होगा। Rate of decarboxylation is directly proportional to stability of, जो आरडीएस में बना है, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बनायन। कार्बनायन की स्टेबिलिटी चेक कर लो, क्योंकि रिएक्शन के मैकेनिज्म में कार्बनायन बना है, और कार्बनायन की स्टेबिलिटी कौन बढ़ाते हैं? Minus I minus M group, minus I minus M group increases स्टेबिलिटी, कार्बन आयन की स्टेबिलिटी बढ़ाते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। क्या आपकी नज़रें देख पाई हैं? NO2 का माइनस एम, क्लोरीन का माइनस आई, यहाँ कोई इफेक्ट नहीं, मिथाइल का हाइपर कॉन्जुगेशन और इंडक्टिव, OCH3 का plus M. Sir plus M और प्लस आई तो डीस्टेबल करेंगे, सबसे बढ़िया माइनस एम इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है इफेक्ट, तो रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन CO2 निकलने की रेट को बढ़ाएगा। फिर सेकंड है, फिर थर्ड है, फिर फोर्थ है, फिर फिफ्थ है। माइनस आई और माइनस एम में माइनस एम डोमिनेट रहता है, इसी तरह प्लस आई प्लस एम में प्लस एम डोमिनेट रहता है। तो ये हो गया rate of decarboxylation, rate of decarboxylation. Clear? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस पे एडवांस में क्वेश्चन भी आ चुके हैं, यानी जेई पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, रेट ऑफ डीकार्बोक्सिलेशन बताया मैंने आपको, एल्केन बनाने बताई, और ये मैकेनिज्म हमने कर ली। अच्छा रुको, पहले इसके दो चार क्वेश्चंस भी करते हैं, यहीं कर लेते हैं। एग्जाम्पल बहुत आसान आसान एग्जाम्पल है, ज़्यादा आपको परेशान मैं करूँगा नहीं, क्योंकि आप सुंदर से मासूम से बच्चे हो। C O N A soda lime डाला है, एन ए ओ एच और कैल्शियम ऑक्साइड को डालकर हीट कर दिया है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट सोच लो, बहुत इंपॉर्टेंट। बेंजीन बनाने के भी काम आती है, बेंजीन बनाने के भी काम आती है रिएक्शन। प्रोडक्ट बना पाओगे? अरे सर सी ओ टू हटाओ साइक्लोहेक्सेन बनाओ, सर सी ओ टू हटाओ बेंजीन बनाओ, सर इथेन बना दो। देखो यार कितने बच्चे बच्चे लेवल वाले क्वेश्चन हैं यार, ये कर पाए हैं अब ये तीनों सवाल, बहुत ही बढ़िया। तीनों सवाल आप कर पाए हैं तो मैं कुछ आपको होमवर्क दे रहा हूँ, मैं कुछ आपको होमवर्क देना चाहता हूँ जो आज आपने पढ़ा है। क्वेश्चन नंबर वन, इनको मैं डिस्कस करूंगा अगले ही लेक्चर में। Question number two, question number three. और I don't think कि इन तीनों क्वेश्चन में किसी भी एक स्टूडेंट को डाउट आया। जिसको डाउट आया भैया कूटूंगा, बता रहा हूँ, कोई ऐसा सवाल ही नहीं जो आपको डाउट आना चाहिए। सब कुछ आप पढ़ चुके हैं, सब कुछ आप पढ़ चुके हैं। कि ये है क्वेश्चन नंबर वन और ये दो क्वेश्चंस आपके, ये एसिटल्डिहाइड है ना, एसिटल्डिहाइड मैं दिख नहीं रहा हूँ है ना, एसिटल्डिहाइड खैर दिख ही रहा है आपको। तीन ही क्वेश्चन दे रहा हूँ जो आपको करने हैं लेक्चर नंबर फोर के अंदर। नेमिंग रिएक्शन को स्टार्ट करते हुए कार्बोक्सिलिक एसिड के और खत्म करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या क्या? H V Z reaction, Kolbe reaction, Kolbe electrolysis, electrolysis और यहाँ पर Borodin Hunsdiecker reaction, Hunsdiecker reaction, इन तीनों रिएक्शंस को कंप्लीट करना है अगले लेक्चर में और इन क्वेश्चंस को मैं डिस्कस करूंगा। क्या आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई हैं? क्या आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई हैं? तो इन तीनों क्वेश्चंस को आप करके लाएंगे। और, और लेक्चर नंबर फोर में कार्बोक्सिलिक एसिड का खात्मा। चीज़ों को एक सीक्वेंस में पढ़ें। लगभग सारे चैप्टर्स ऑर्गेनिक के अवेलेबल हैं आपके पास। Haloalkanes and haloarenes as a reaction mechanism, alcohol, phenol, ether, carbonyl compound, और ये है आपके पास आपका प्यारा कार्बोक्सिलिक एसिड। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप उनको देखें, लेक्चर्स को पढ़ें और आनंद उठाएं, है ना। आई थिंक लेक्चर की ड्यूरेशन मेरे हिसाब से यार थर्टी मिनट्स के अराउंड सही रहती है, क्योंकि एक घंटे में हो सकता है यार म-, म-, मज़ा कम आता हो, आधे आधे घंटे की, इसलिए मैं ड्यूरेशन रखता हूँ ताकि आपको भी पढ़ने में मज़ा आए और कंटेंट भी लगभग सही रहे, है ना। एक घंटा मतलब बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा हो जाता है यार बोरिंग है यार, कंटेंट है नहीं। और इस चीज़ को मैं एक घंटे भी खींचता हूँ, बट वो मुझे आदत नहीं है यार। मतलब एक स्पीड में बढ़िया लेवल पे कब पढ़ो, आधे घंटे में आपका टाइम भी बचता है, कंटेंट भी आपको अच्छा खासा मिलता है। और बाकी जैसा आप सजेस्ट करेंगे तो हम बड़ी-बड़ी वीडियोस भी कर सकते हैं। अदरवाइज मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से तो आधा घंटा तीस पैंतीस मिनट मतलब सफिशिएंट रहता है। बट आपको है कि नहीं सर हम तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियोस देखना चाहते हैं, तो मैं वो वाली वीडियोस भी बना सकता हूँ, यानी वन शॉट में इन सबको बना सकता हूँ, ठीक है। तो जैसा आपको कंफर्टेबल, कंफर्टेबल लगे आप कमेंट करके बता सकते हैं। Till then stay safe, bye bye, take care. मिलते हैं अपन अगले लेक्चर में।